आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही मज़ेदार बिना दाल भिगोए एक कप पोहे से आप इतना टेस्टी मज़ेदार क्रिस्पी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं मात्र पाँच मिनट में। तो बनाना इतना आसान है, तो चलिए आज देरी ना करते हुए बनाना स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार से ब्रेकफास्ट को। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी के नाप से एक कप poha ले लिया है और उसे पानी से दो बार अच्छे से वॉश कर कर इस तरीके से जो उसका पानी था निकाल कर उसे रख दिया है। पाँच मिनट के लिए हमने ऐसे ही छोड़ दिया ताकि इसका जो पानी है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और हमारे पोहे जो हैं वो खिले खिले हो जाएं। तो पाँच मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ, यहाँ पर हमारा poha अच्छे से सोक हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज का प्याज, कटा हुआ प्याज डाल दिया है। एक हरी मिर्ची को चॉप करके डाला है और अदरक हमने कूट कर रखा था वो इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया है। साथ में मैंने इसमें डाले हैं करी लीव्स पत्ती को, मेरे पास ड्राई करी लीव्स ही थे और मैंने उसे हाथ पर रब करके मतलब रगड़ कर डाल दिया है। और एक चम्मच मैं यहाँ पर दही ले रही हूँ, ये घर का होममेड फ्रेश दही है। और इसे हम अच्छे से सारे जो इंग्रेडिएंट हैं उन्हें मिक्स कर लेंगे। इसमें आप अपनी पसंद के कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ इसे क्रिस्पी बनाने के लिए एक चम्मच चावल का आटा, स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच हमने खड़ा जीरा, जो शाही जीरा होता है ना, वही इसमें ऐड कर दिया है। आप इसमें भुना हुआ जीरा ऐड कर सकते हैं, ऑरिगेनो एक्स ऐड कर सकते हैं, मिक्स हर्ब ऐड कर सकते हैं इसको और भी ज़्यादा मज़ेदार क्रिस्पी बनाने के लिए और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मैश करके अच्छा सा डो बनाकर तैयार कर लिया है। उसके बाद अब हम इसकी बनाएंगे छोटी-छोटी टिक्की। हाथ और उंगली की मदद से देखिए मैंने इसे गोल शेप देता हुआ छोटा-छोटा टिक्की बना दिया है और उसमें एक छोटी फिंगर्स से जो है होल कर दिया है, मतलब छेद कर दिया है। एकदम लग रहा है ना जैसे हम दाल के जो मंगोड़े बनाते हैं, पकोड़े बनाते हैं, तो उसमें इस तरीके से उंगली से छेद कर कर बनाते हैं। तो आज का जो ब्रेकफास्ट है ना, बिना दाल भिगोए हम ऐसा ही crispy breakfast बनाकर तैयार करेंगे। मज़ेदार रेसिपी है, पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और हेल्दी भी है क्योंकि आप इसमें अपनी पसंद की वेजिटेबल बना डालकर ऐड कर सकते हैं। तो ये लीजिए मैंने सारी जो शेप में टिक्की जैसी शेप में बनाकर तैयार कर दिए हैं। तो एक तरफ मैंने कढ़ाई में तेल डालकर गर्म करने के लिए रख दिया था क्योंकि ऐसे ही मल्टीपल काम करते हैं तब जाके हम अपनी रेसिपी को तैयार कर पाते हैं। तो ये लीजिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है मीडियम टू लो फ्लेम पर। अब हमने एक एक टिक्की डालकर इसे फ्राई कर लेना है। फ्राई हम मीडियम टू लो फ्लेम पर करेंगे क्योंकि हमें इसे क्रिस्पी करना है। अगर हाई फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे, फ्राई करेंगे तो यह बाहर से जल जाएगा और अंदर से नहीं पकेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे लो फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक, गोल्डन कलर आने तक पका लिया है, फ्राई कर लिया है। उसके बाद इसे पलट दिया है। तो फ्लिप करने के बाद भी ये अच्छे से जो है फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल देंगे एक जारे की मदद से। तो ये लीजिए हमारा क्रिस्पी सा मज़ेदार सा ब्रेकफास्ट बनकर तैयार हो चुका है।
आप इसे फटाफट बनाकर तैयार करिए। और इसी तरीके से हमने सेकेंड बैच भी फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल दिया है। मुझे थोड़ा सा तेल कम लग रहा था तो यहाँ पर देखिए मैंने उस कढ़ाई को थोड़ा सा मूव करके सारे में ये चिपके ना, इसलिए मैंने कढ़ाई को मूव कर दिया था। तो हमने सारे जो ब्रेकफास्ट है मतलब सारी टिक्कियाँ हमने बनाकर तैयार कर ली हैं और ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। आप इसे टमाटो सॉस चटनी के साथ खा सकते हैं, लेकिन हमने इसमें वेजिटेबल ऐड किए हैं तो आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को आप अगर एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि नई नई रेसिपी आने पर सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।